हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है educationbite पर। मैंने आपकी राजन सीरीज शुरू की थी 3rd semester की, जिसमें मैंने आपके विज्ञान विषय के एमसीक्यू क्वेश्चंस करा दिए थे और लास्ट क्लास में मैंने आपका अति लघुत्तरीय प्रश्नों को शुरू भी कर दिया था, जिसमें हमने लगभग कितने क्वेश्चंस कर लिए थे, 50 क्वेश्चंस को हम कंप्लीट कर चुके थे। आज की जो क्लास रहेगी इससे आगे के प्रश्न रहेंगे आपके। 51 क्वेश्चन देखिए क्या है, थर्मोप्लास्टिक का उदाहरण है। तो थर्मोप्लास्टिक के कौन-कौन से उदाहरण रहेंगे, नाइल-, नाइलॉन, पॉलीवाइनिल क्लोराइड पूरा है जिसको हम पीवीसी बोलते हैं शॉर्ट में, टेफ्लॉन, पॉलीथीन, ये सारे आपके किसके उदाहरण हो जाएँगे, थर्मोप्लास्टिक के। यहाँ पर भी मैंने इसको लिखा हुआ था। अगला क्वेश्चन है, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का उदाहरण है। तो इसमें आपका बैकेलाइट आता है, मेलामाइन आता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैकेलाइट के बारे में आप क्या जानते हैं? तो बैकेलाइट जो है वो एक थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है। यह फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड और सोडियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में गर्म करके बनाया जाता है। यह एक बहुलक है, ये चीज़ भी याद रखना। नेक्स्ट है आपका आधुनिक ईंधन कौन-कौन है, नाम बताओ। आधुनिक ईंधन में हमारे डीजल आ जाएँगे, पेट्रोल आ जाएँगे, खासकर जो एलपीजी गैस है हमारी, यानी कि, उम, खाना पकाने की जो गैस है वो भी किस में आती है, आधुनिक ईंधन में ही आती है। अगला है, किन्हीं तीन मिसाइलों के नाम लिखिए। तो त्रिशूल, पृथ्वी, अग्नि, ये सब आपकी मिसाइलों में आ जाएँगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वस्थ शरीर के, उम, स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है? तो स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान होता है 37 डिग्री सेल्सियस और फॉरेनहाइट में पूछा जाए तो 98.6 डिग्री आपकी फॉरेनहाइट तापमान रहता है। अगला प्रश्न है, गलनांक किसे कहते हैं? तो गलनांक वह निश्चित तापमान है जिस पर कोई ठोस वस्तु गर्म करने पर द्रव रूप में परिवर्तित होने लगती है। जैसे आपकी बर्फ़ है तो बर्फ़ जिस ताप पर द्रव में परिवर्तित यानी कि पानी में बदलने लगेगी वही तापमान कहलाता है गलनांक। और बर्फ़ का जो गलनांक है वो कितना होता है, 0 डिग्री सेल्सियस। अगला आपका प्रश्न है, उस जीवाणु का नाम बताइए जो दलहनी फसलों की जड़ों में पाया जाता है। तो ये क्वेश्चन आपका कल भी आया हुआ है। दलहन वाली जो फसलें होती हैं आपकी, चना मटर हो गई, इनमें जो जीवाणु पाते पाया जाता है उसका नाम है राइजोबियम। नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करता है ये। अगला प्रश्न है, इंटरफेरॉन्स क्या होते हैं? तो जब वायरस में वायरस में संक्रमित कोशिकाओं द्वारा स्रावित प्रोटीन को हम इंटरफेरॉन्स कहलाते हैं। ठीक है, वायरस में संक्रमित कोशिकाओं द्वारा स्रावित प्रोटीन इंटरफेरॉन्स कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला जीवाणु कौन सा है? तो जस्ट अभी मैंने बताया था, राइजोबियम है ये, इसका नाम राइजोबियम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समजात अंग किसे कहते हैं? तो समजात अंग का मतलब है ऐसे अंग जो जात में समान हो। जात का मतलब है उत्पत्ति में समान हो। तो वे अंग जो उत्पत्ति में समान होते हैं लेकिन काम की दृष्टि से अलग-अलग होते हैं, समजात अंग कहलाते हैं। जैसे चमगादड़ के पंख, घोड़े की अगली टांगे, मनुष्य का हाथ, उत्पत्ति में समान है, काम अलग-अलग करते हैं।
ठीक है, समरूप अंग, समरूप अंग का मतलब है जो उत्पत्ति में भिन्न हो लेकिन काम करने के दृष्टिकोण से एक जैसे हो। जैसे तितली के पंख, पक्षियों के पंख, उत्पत्ति इनकी अलग अलग है लेकिन काम एक जैसा ही करते हैं, दोनों उड़ने में सहायक हैं। यहाँ पर चम चमगादड़ के पंख अलग काम कर रहे हैं, घोड़े घोड़े की जो अगली टांगें हैं वो अलग काम कर रही हैं, मनुष्य का हाथ अलग। तो ये कार्य में भिन्न भिन्न है और नीचे वाले क्या हैं, कार्य में समान होते हैं और उत्पत्ति में भिन्न भिन्न। नेक्स्ट है, मनुष्य के तीन अवशेषी अंगों को बताइए। अवशेषी अंग का मतलब है जो पहले हम इस्तेमाल करते थे पर हमने जब उन, उनका प्रयोग करना छोड़ दिया तो धीरे धीरे क्या हो गए, वो अब विलुप्त होते जा रहे हैं। तो कर्ण पल्लव की पेशियां हैं, कान के पास ये पेशियां पाई जाती थी। निमेषिक पटल ये आंखों में पाया जाता था, हल्की सी लाल रंग की या गुलाबी रंग की सी होती थी आपकी निमेषिक पटल। पूंछ भी आपका अपेंडिक्स जो होता था वो भी धीरे धीरे ख़त्म हो गया, अवशेषी अंगों में ही ये आएंगे। नेक्स्ट है, विषाणु में कौन सा आनुवंशिक पदार्थ पाया जाता है, तो डीएनए आरएनए हो जाएगा। अगला है, एरोमेटिक का हाइड्रोकार्बन किसे कहते हैं, उदाहरण सहित बताइए। तो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन मैंने आपको नहीं पढ़ाए थे क्योंकि आपके सेमेस्टर में ये थे नहीं, फिर भी समझ लीजिए एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन जो है वो बेंजीन होते हैं, वो इस तरीके से आपके बनाए जाते हैं। ठीक है, एक तरीके से कार्बन की बंद श्रृंखला जो हो जाएगी, बंद रहते हैं इसमें। और अभी तक जो आपने पढ़ा है वो कार्बन का श्रृंखलन का गुण है, वही आपके सेमेस्टर में था, जिसमें क्या था, कार्बन चेन के रूप में एक दूसरे से जुड़े जुड़े होते थे। इसमें पूरा का पूरा एक बंद आपको मिलेगा। ठीक है, बेंजीन इसमें रहता है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन में। अगला है आपका क्वेश्चन, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन का उदाहरण बताइए। तो एल्केन, एल्कीन, एल्काइन का एक एक मैं बहुत फेमस एग्जांपल आपको बता देती हूँ जो आपसे पूछा ही जाता है। एल्केन का सबसे ज़्यादा आपका प्रसिद्ध है मैथेन गैस, जिसको हम बोलते हैं मार्श गैस, और इसका फॉर्मूला होता है सी एच फोर। ठीक है, एल्कीन में जो पूछा जाता है वो है एथिलीन गैस। एथिलीन गैस का सूत्र होता है सी टू एच फोर। फलों को पकाने में प्रयोग की जाती है। और एल्काइन का एग्जाम्पल है एसिटिलीन गैस, जिसका फॉर्मूला है सी टू एच टू। अब बात करते हैं ये है क्या, तो जो आपका एल्कीन एल्केन है ये क्या है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन के अंतर्गत आता है। हाइड्रोकार्बन आपके दो प्रकार के बताए थे मैंने, और दो में आपका एक था संतृप्त हाइड्रोकार्बन, दूसरा था असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन में आता है एल्केन और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में आते हैं एल्कीन और एल्काइन। ठीक है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में संतृप्त हाइड्रोकार्बन वे कार्बन होते हैं, वे कार्बन की श्रृंखला होती है जिसमें क्या पाया जाता है, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड पाया जाता है। जबकि एल्कीन और एल्काइन यानी कि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में कार्बन कार्बन के बीच एक डबल बॉन्ड और एक ट्रिपल बॉन्ड पाया जाएगा। ठीक है, आपका एल्केन में आता है एक सिंगल बॉन्ड, एल्कीन में आपको एक डबल बॉन्ड ज़रूर देखने को मिलेगा, एल्काइन में एक ट्रिपल बॉन्ड देखने को मिलता है।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्या है? मैथेन, एथिन, एथिलीन एवं एसिटिलीन का सूत्र बताओ। तो मैथेन का सूत्र है आपका सी एच फोर, एथेन का सूत्र होता है C two H six, ethylene का सूत्र होता है सी टू एच फोर और एसिटिलीन का सूत्र होता है सी टू एच टू। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको इसका सामान्य सूत्र लिख देती हूँ। एल्केन का, एल्केन का सामान्य सूत्र होता है C N H two N plus two. किसका? एल्केन का है। यहाँ से आप कार्बन का नंबर रखते जाओ, तीन चार पाँच छः, और आपके जो एल्केन है उनके नंबर बनते जाएंगे। अगला आपका प्रश्न है, एनिलिडा तथा ऑर्थोपोडा के बीच की कड़ी क्या कहलाती है? तो एनिलिडा और ऑर्थोपोडा के बीच की कड़ी कहलाती है पेरीपेट। सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी क्या होती है? विषाणु होती है। ऐसे पौधे और जंतुओं के बीच की कड़ी क्या होती है? कल की क्लास में आया था ये प्रश्न, तो वो होती है आपकी युगलिना। ठीक है, याद रखना है इसको। अगला क्या आया हुआ है आज? एनिलिडा और ऑर्थोपोडा के बीच की कड़ी, तो इसको हम कहते हैं पेरीपेट्स। ठीक है, सरीसृप और पक्षियों के बीच की कड़ी ऑर्कियोप्टेरिस होती है, इनको भी ध्यान रखना। तीन चार आपके आए हुए हैं इसमें, उनको याद रखिए। अगला क्वेश्चन है आपका, पर्णाभ पर्व किसे कहते हैं? तो पर्णाभ पर्व जो है वो एक वायवीय तने का रूपांतरण है, यानी कि बोल सकते हो आप सामान्य भाषा में कि जो पर्णाभ पर्व है वो तने का एक रूपांतरण भाग है या तने का रूपांतरण है। इसमें क्या होता है, इसका जो मुख्य तना होता है वो सामान्य होता है और पत्तियां बहुत छोटी-छोटी और शल्की होती हैं, जैसे कि शतावर वगैरह कुछ पौधा देखा है उसमें आपको ये देखने को मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलीय पौधों की पत्तियों की विशेषताएं बताइए। तो जलीय पौधे जो होते हैं उनकी पत्तियों के ऊपर एक मोम की परत चढ़ी हुई होती है, बहुत कटी फटी होती है क्योंकि जल में रहना है, सड़े ना, इसलिए क्या है मोम की एक जलरोधी शल्क या परत चढ़ी हुई होती है, कटी फटी होती हैं और सिंगाड़े में पर्णवृंत फूला हुआ भी आपको देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है, जलीय पौधों की जड़ें कैसी होती हैं? तो ये बहुत कम विकसित होती हैं, रेशेदार होती हैं और इनमें मूल रोम अनुपस्थित रहता है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अगला क्या है, मछलियों में श्वसन हेतु कौन सा अंग पाया जाता है? तो मछलियों में, सॉरी, मछलियों में श्वसन के लिए गलफड़े पाए जाते हैं, ध्यान रखना, ये इनके अनुकूलन अंग में भी आता है गलफड़े। अगला प्रश्न है, मरुस्थलीय पौधों की जड़ों की क्या विशेषताएं हैं? तो ये देखो, ये जड़ें मांसल होकर जल का संचयन भी करती हैं। कुछ ऐसे भी आपके मरुस्थलीय पौधे हैं जिनसे पानी निकाला जाता है, मरुस्थल में पानी कमी है, इनकी जड़ों से पानी निकाल के पानी का यूज़ किया जाता है, तो ये जड़ जो पानी को है स्टोर भी कर लेती हैं। मरुस्थलीय पौधों की जड़ें अत्यंत विकसित होती हैं। अल्फा अल्फा नामक पौधे की जड़ें 130 फीट तक गहरी होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, बैकेलाइट का यूज़ कहाँ करते हैं? तो बैकेलाइट का प्रयोग हम रेडियो, टेलीविज़न आदि इन सब के केस या बॉक्स होते हैं उनको बनाने में करते हैं, बाल्टी बनाने में किया जाता है बैकेलाइट का यूज़। कौन सी प्लास्टिक है? जस्ट अभी आया था, बैकेलाइट होती है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। बैकेलाइट और मेलामाइन दोनों ही क्या है? थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के एग्जाम्पल हैं।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है प्रोड्यूसर गैस और वाटर गैस का सूत्र लिखो। तो प्रोड्यूसर गैस का सूत्र होता है C O plus N two C O का मतलब है कार्बन मोनोऑक्साइड और एन टू का मतलब है नाइट्रोजन गैस। वाटर गैस का फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वाटर गैस सुन के लगता है कि वाटर होगा, इसमें वाटर नहीं है। फॉर्मूला क्या बनता है? Carbon monoxide plus H two मिला के बनती है वाटर गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरे का उपयोग बताओ। तो हीरे के दो उपयोग लिखने हैं। पहला उपयोग तो यही है, कांच को काटने में करते हैं, और दूसरा आभूषणों को बनाने में हीरे का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरुद्भिद यानी कि मरुस्थल के पौधे जैसे नागफनी की पत्तियाँ किसमें परिवर्तित हो जाती हैं? तो ये पत्तियाँ कांटों में रूपांतरित हो जाती हैं, ठीक है। इनमें जो अनुकूलन होता है कैसे होता है? कांटों में बदल जाती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर बाष्पोत्सर्जन की क्रिया कम से कम हो, इसलिए पानी की कमी है और बाष्पोत्सर्जन की क्रिया होगी तो पत्तियों को पानी की, सॉरी पौधे को पानी की ज़्यादा आवश्यकता पड़ेगी। अगला प्रश्न है, जीवाणुओं के द्वारा होने वाले रोगों के नाम लिखो। तो टीबी हो गया आपका, ट्यूबरक्लोसिस, टाइफाइड, कॉलेरा जिसको हैजा बोलते हैं, डिप्थीरिया, काली खांसी, टिटनेस, प्लेग, ठीक है, ये सारे के सारे क्या हैं? जीवाणुओं से होने वाले रोग हैं। अगला है, नींबू का सिट्रस कैंकर जो रोग है वो किससे उत्पन्न होता है? तो सिट्रस कैंकर जो नींबू का रोग है वो जीवाणु के द्वारा यूज उत्पन्न होता है। इसमें होता क्या है, पत्तियां झड़ जाती हैं और जो छोटे-छोटे नए-नए फल होते हैं वो भी क्या है, पकने से पहले ही कच्चे फल ही आपके झड़ने लगते हैं, ठीक है, सिट्रस कैंकर। हालांकि मनुष्यों को इससे कोई हानि नहीं होती है, पर ये किसमें होता है, जीवाणु के द्वारा फैलता है। अगला है, दूध को दही में बदलने के लिए कौन सा जीवाणु उत्तरदायी है? तो दूध जो है दही में लैक्टोबैसिलस के कारण परिवर्तित होता है, ठीक है, लैक्टोबैसिलस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाभदायक जीवाणु के नाम लिखिए। तो राइजोबियम हो जाएगा, नाइट्रोसोमोनास हो जाएगा, नाइट्रोबैक्टर हो जाएंगे इत्यादि को याद रखना। अगला प्रश्न है, सूक्ष्म जीवों का अध्ययन किस में आता है? तो सूक्ष्म जीवों का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में करते हैं उसको बोलते हैं हम सूक्ष्म जैविकी। और सूक्ष्म जैविकी के पिता कहे जाते हैं Antony van Leeuwenhoek. Antony van Leeuwenhoek ने ही किसकी खोज की थी? बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु की। विषाणु की खोज किसने की है? इवानोवस्की ने, ठीक है। अगला आपका प्रश्न है, विषाणु द्वारा होने वाली बीमारियों के नाम लिखो। तो काफ़ी सारी हैं, पोलियो, एड्स, डेंगू, आपका इन्फ्लुएंजा, चेचक, छोटी माता, ठीक है, गलसुआ, खसरा, पीलिया, ये सब किससे होती हैं? विषाणुओं से होती हैं, वायरस से। अगला आपका क्या है, सरल लोलक के डोरी की प्रभावी लंबाई एल एवं गुरुत्वीय त्वरण जी में संबंध बताना है। तो इसमें जो संबंध होता है, आवर्त टी यहाँ पर आवर्तकाल है, आवर्तकाल बराबर two pi under root L प्रभावी लंबाई अपॉन गुरुत्वीय त्वरण।
जी, ठीक है। चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण जी का मान पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण जी के मान से कितना गुना है? तो वो एक बटे छः गुना होता है, ठीक है। चंद्रमा पर जो जी का मान है वो पृथ्वी पर जी के मान से एक बटे छः गुना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई लड़की झूला झूलते झूलते खड़ी हो जाए तो उसके गुरुत्व केंद्र पर प्रभावी लंबाई तथा आवर्त काल का क्या प्रभाव पड़ेगा? तो ऐसे मानो कि ये एक झूला है, मैं आपको दो झूले बना रही हूँ, ठीक है। यहाँ पर कोई लड़की बैठी हुई है अभी, तो इसका गुरुत्व केंद्र यहाँ पर है। गुरुत्व केंद्र और जहाँ पर झूला लगा हुआ है, यानी कि ये जो दूरी रहेगी आपकी, यही कहलाती है प्रभावी लंबाई एल। अब मान लीजिए अब क्या हुआ, जो लड़की थी वो खड़ी हो जाती है। जब वो खड़ी हो जाती है तो गुरुत्व केंद्र ऊपर से ऊपर की तरफ उठ जाएगा ना। गुरुत्व केंद्र जब ऊपर की तरफ उठ जाएगा तो प्रभावी लंबाई क्या होगी, घट जाएगी, जाहिर सी बात है। लड़की खड़ी हो गई, गुरुत्व केंद्र ऊपर की तरफ उठ गया, तो यहाँ पर देख पा रहे हो एल क्या हो गया, पहले से कम हो गया, यानी कि प्रभावी लंबाई घट गई। तो यहाँ पर क्या क्या प्रभाव पड़ेगा, गुरुत्व केंद्र तो ऊपर की तरफ उठ जाएगा, प्रभावी लंबाई घट जाएगी, और जैसे ही प्रभावी लंबाई घटेगी वैसे ही देख पा रहे हो एल क्या है, आवर्तकाल एल के है आपका समानुपाती, तो ये क्या होगा, अनुक्रमानुपाती बोल सकते हैं, सॉरी समानुपाती नहीं, अनुक्रमानुपाती। आवर्त आवर्त काल प्रभावी लंबाई के अनुक्रमानुपाती है, तो एल का मान घटेगा तो जाहिर सी बात है आवर्त काल का मान भी घट जाएगा। तो यहाँ पर ये तीनों पॉइंट ध्यान रखिएगा, कुछ इस तरीके से ये आपको समझाया है मैंने। अगला क्या है, यांत्रिक तरंगें कितने प्रकार की होती है, तो ये दो प्रकार की होती है, अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ में बांटा गया है। ये क्या है, तो ये माध्यम के कर तरंग की दिशा, जो तरंग की गति की दिशा है और माध्यम के कणों की जो दिशा है उसके आधार पर इनको बांटा गया है। अनुदैर्ध्य तरंगें क्या होती हैं, तो जब तरंग के गति की दिशा माध्यम के कणों के कंपन की दिशा के अनुदिश या समांतर कंपन करती है तो वहाँ पर होती है अनुदैर्ध्य तरंग। अनुप्रस्थ में क्या होगा, ये लंबवत कंपन करेंगी, ठीक है, अनुप्रस्थ तरंगें कहलाती हैं। ध्वनि एक अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण है। ध्वनि किसका है, तो अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण है। श्रव्य तरंग की आवृत्ति कितनी होती है, तो श्रव्य तरंग की आवृत्ति होती है बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज। आपसे पूछा जाता है कि मनुष्य किन तरंगों को सुन सकता है, तो मनुष्य बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार तक की जो आवृत्ति की तरंगें होती हैं उनको ही सुन सकता है, जिनको श्रव्य तरंगों के नाम से भी जानते हैं। बीस हर्ट्ज से जो कम आवृत्ति की तरंगें होती हैं उनको हम क्या बोलते हैं, अपश्रव्य तरंगें बोला जाता है। ठीक है, बीस हर्ट्ज से कम आवृत्ति की तरंगें अपश्रव्य तरंगें कहलाती हैं। अगला प्रश्न है, पराश्रव्य तरंग की आवृत्ति कितनी होती है, तो ये बीस हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति की तरंगें होती हैं, जिनको चमगादड़ वगैरह कुछ ही जानवर हैं जो सुन सकते हैं इन तरंगों को। अगला प्रश्न है, जीवों के विलुप्तीकरण का कारण बताओ। तो सबसे मेन कारण क्या है, जलवायु में परिवर्तन होना।
जिसके कारण क्या है, गिद्ध वगैरह देखिए ख़त्म ही हो गए हैं, बिल्कुल ही विलुप्त हो चुके हैं। तो जीव जंतुओं की विलुप्ति का मुख्य कारण है जलवायु परिवर्तन। नेक्स्ट है कुक्कुट पालन के अंतर्गत किस जीव का पालन करते हैं? तो कुक्कुट में हम करते हैं मुर्गी का पालन। हरित क्रांति के जनक कौन है? तो हर यहाँ पर देखो दो आंसर बनेंगे। विश्व में हरित क्रांति के जनक हैं आपके नॉर्मन ई बोरलॉग और भारत में या पूछे जाते हैं तो वो हैं आपके एम एस स्वामीनाथन। नेक्स्ट है आपका ध्वनि की तीव्रता का मापन किसमें होता है? तो ध्वनि की तीव्रता को हम डेसिबल में मापते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना इसको। अगला प्रश्न है, प्रतिध्वनि किसे कहते हैं? ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। ध्वनि तरंगे दूर स्थित किसी दृढ़ टावर या किसी वस्तु से टकराकर जब परावर्तित होकर हमें सुनाई देती हैं तो इसको ही प्रतिध्वनि कहा जाता है। गूंज और प्रतिध्वनि में कल कोई कह रहा था कि बहुत मतलब कंफ्यूज हो जाते, समझ में नहीं आता है। तो देखिए, प्रतिध्वनि हमें केवल एक बार ही सुनाई देती है और गूंज में क्या है, वही बात जो आवाज़ होगी वो बार बार हमें थोड़ी देर तक सुनाई देती रहेगी। कम से कम आपको दस पंद्रह सेकेंड तक वही चीज़ बार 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 सुनाई देगी, वो कहलाती है गूंज। ठीक है, और आप बोलते भी हैं ना, कम किसी खाली कमरे में गए तो क्या बोलते, आवाज़ गूंज रही है, क्योंकि अगर हमने वहाँ चिल्लाया तो वही आवाज़ हमें थोड़ी देर तक कंटिन्यू वही चीज़ सुनाई देती रहती है, वो होती है गूंज। अगला है मधुमेह किस हार्मोन की कमी के कारण होता है? तो मधुमेह जो है यानी कि डायबिटीज़ बीमारी इंसुलिन हार्मोन की कमी के कारण होती है, इसीलिए जिनको डायबिटीज़ होती है, बहुत ज़्यादा डायबिटीज़ हाई रहती है, उनको इंसुलिन अलग से दिया जाता है ऊपर से, ठीक है, इंसुलिन के इंजेक्शन्स लगते हैं उनके। नेक्स्ट क्वेश्चन है मधुमेह या डायबिटीज़ क्या है? तो मधुमेह जो है एक ऐसी बीमारी है जिसमें व्यक्ति के रक्त में शर्करा की यानी कि शुगर की मात्रा बढ़ती रहती है। अब होता क्या है, हमारे शरीर में ऑटोमेटिक इंसुलिन हार्मोन का स्रावण हो रहा है तो वो हमारे जो ब्लड में रक्त की मात्रा है उसको नियंत्रित कर लेता है, लेकिन अब इंसुलिन हार्मोन की कमी हो गई है तो अब जब रक्त में शर्करा है उसको नियंत्रित कौन करेगा, कोई कर ही नहीं पाएगा, तो धीरे धीरे ब्लड में क्या है, शर्करा की मात्रा बढ़ती रहेगी, वही क्या हो जाती है, डायबिटीज़ बीमारी होती है। तो ये इंसुलिन की कमी के कारण होती है। इंसुलिन क्या करता है, रक्त में शर्करा की मात्रा को नियंत्रित या संतुलित करता रहता है। जिनमें इंसुलिन हार्मोन की कमी हो जाती है उनको फिर ऊपर से हार्मोन्स दिए जाते हैं। एक क्वेश्चन यहाँ से आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, क्योंकि आपके में सीधे सीधे असंक्रामक रोग चैप्टर ही दिया है कि जिसको मधुमेह हो जाता है उनको अपनी जीवन शैली में क्या क्या सुधार करने चाहिए। तो जाहिर सी बात है उनको मीठे पदार्थों का, फलों का सेवन कम से कम कर देना चाहिए, योगा वगैरह कर देना शुरू कर देना चाहिए और नियमित रूप से अपने शर्करा या ग्लूकोज के स्तर की माप कराते रहना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो आपके आज हंड्रेड क्वेश्चन हो गए, यानी कि लास्ट क्लास में हमने फिफ्टी किए थे, आज फिर से फिफ्टी कर लिए, तो आपके हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। बाद बाकी जो क्वेश्चंस बचे हुए हैं उनको मैं आपकी कल की क्लास में पूरा का पूरा कंप्लीट करा दूंगी, ठीक है। चलिए आज इतना ही रखते हैं, मिलेंगे आपकी अगली क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye, take care.